मेवात में अवैध निर्माण करने वालों पर जिला प्रशासन की टीम द्वारा निगरानी रखी जा रही है। इसी कड़ी में जिले में अवैध निर्माण करने वालों पर कार्रवाई की जा रही है, जो आगे भी जारी रहेगी। उन्होंने कहा है कि जिले में अवैध ढंग से निर्माण करने वालों पर नकेल कसते हुए उनके अवैध स्ट्रक्चर तोड़े जा रहे हैं। जिला प्रशासन द्वारा अब नियमित रूप से यह अभियान चलाया जाएगा। अवैध निर्माण किसी भी तरह का क्यों ना हो, उसे तोड़ दिया जाएगा। सही तरीके से हो रहे कार्यों को जिला प्रशासन द्वारा संरक्षण भी दिया जाएगा और किसी के साथ कुछ भी गलत नहीं होगा। इसी श्रृंखला में जिला प्रशासन द्वारा अवैध कब्जा करने वालों पर आज बड़ी कार्रवाई की गई है। ऐसे स्थानों को जिला प्रशासन की टीम द्वारा सूचीबद्ध किया गया है, जहां अवैध कब्जे हैं और उन पर नियम अनुसार कार्रवाई करते हुए उन्हें हटवाकर जमीन को खाली करवाया जा रहा है। इस दौरान मौके पर वरिष्ठ अधिकारियों की टीम उपस्थित रही। उन्होंने अतिक्रमण वाले स्थानों के बारे में विस्तार से जानकारी देते हुए कहा है कि नलहड़ शिव मंदिर के पीछे वन विभाग की लगभग पाँच एकड़ भूमि पर लोगों द्वारा अतिक्रमण किया गया है, जिसे आज धराशायी किया गया। इसी प्रकार पुन्हाना में वन विभाग की छः एकड़ भूमि तथा अवैध रूप से बने एक मकान को धराशायी किया गया। नगीना के एमसी क्षेत्र में पड़ने वाले धोबी घाट में भी तोड़फोड़ दस्ते द्वारा लगभग एक एकड़ भूमि को खाली करवाया गया। इसी प्रकार नांगल मुबारकपुर गांव में दो एकड़ भूमि पर बने अवैध कब्जे को हटाया गया है। डीसी ने कहा है कि आमजन से अपील करते हुए कहा है कि वे अवैध रूप से कब्जा व अवैध निर्माण न करें, ऐसा करने वालों पर नियम अनुसार कार्रवाई की जाएगी।